Hello friends, a very good morning to all of you. एक बार फिर से आया हूं आपके सामने एंड इस बार एक लॉन्ग वीडियो के साथ आया हूं जिसमें मैं आपके सारी क्वेरीज रिलेटेड टू Rabies अभी डिस्कस करने जा रहा हूं। आपने देखा है पिछले कुछ दिनों में, कुछ हफ्तों में, कुछ महीनों में continuously different different questions, queries put हुए हैं एंड हमारे कमेंट बॉक्स में पूछा गया है। एंड मैं भी कोशिश करता हूं हर एक क्वेश्चन को अच्छे से रीड कर कर, समझ कर उनका प्रॉपर आंसर दूं ताकि आपको किसी भी तरीके की कंफ्यूजन ना रह जाए। स्टिल बहुत सारे मल्टीपल क्वेरीज, कुछ एक जैसा दिखने वाला क्वेरीज, कुछ डिफरेंट क्वेरीज भी आता रहता है हमारे कमेंट बॉक्स में। तो हमने क्या सोचा है अभी इस वीडियो में जितनी भी क्वेरीज हैं आपकी हर एक क्वेरी का समाधान करने जा रहा हूं इस वीडियो में। एंड सबसे अच्छी बात यह है कि इस वीडियो को हमने चैप्टर वाइज बनाया है। आप चाहें तो Chapters पे क्लिक करके अपने क्वेरी वाले सेक्शन को केवल देख सकते हैं। फॉर एग्जांपल सपोज आपको बैट बाइट से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस हैं, कुछ डाउट्स हैं मन में जो क्लियर नहीं हो पा रहा है, तो आप हमारे बैट बाइट के सेक्शन में जाएं, क्लिक करें एंड देखें उस सेक्शन को। हमने कोशिश किया है कि उस सेक्शन में बैट बाइट से रिलेटेड हर एक क्वेश्चन को वहां पे पुट कर दिया जाए ताकि आपकी हर एक समस्या का समाधान मिल सके। तो शुरू करते हैं इसी के साथ हमारा आज का सेशन। हालांकि थोड़ा लंबा होने जा रहा है तो धैर्य रखें एंड देखें इस सेशन को पूरा। स्टार्ट करने से पहले एक बार फिर से मैं आपको बता दूं, मैं हूं doctor Anurag, MD in paediatrics, and आप देख रहे हैं हमारा channel kid O care. Incubation period. Incubation period वो पीरियड होता है जहां पे ये जो वायरस है वो वायरस पहले आप में अटैक करता है, आप में एंटर करता है, से लेके जब आपको फर्स्ट मैनिफेस्टेशन होता है, ये जो गैप है, ये जो पीरियड है, इसी को Incubation Period बोला जाता है। तो जनरली Rabies का Incubation Period वैरी करता है एक हफ्ते से लेके एक साल तक, समझ रहे हो आप, एक वीक से लेके वन ईयर तक। लेकिन जो यूजुअल है वो यूजुअल Incubation Period होता है two months to three months, that is sixty days to ninety days. Generally sixty days से नब्बे दिन के बीच में Rabies मैनिफेस्ट कर जाता है। लेकिन कुछ लोगों में काफ़ी लंबे समय के बाद जाकर एक साल में भी Rabies देखा गया है। इवन मैं आपको बताऊं, एक केस चेन्नई का वो लड़का था एंड उस लड़के को सात साल पहले Dog Bite हुआ था एंड आफ्टर सेवन ईयर्स उस बच्चे को Rabies मैनिफेस्ट किया एंड फाइनली उसे बचाया नहीं जा सका। कौन सा जानवर Spread करता है Rabies, ये क्वेश्चन बार बार उठता है। तो जनरली ये जो Rabies है ये एक डिजीज़ है कैनाइंस का। तो भाई कैनाइंस के अंदर कौन कौन से एनिमल्स आते हैं? तो कैनाइंस के अंदर आता है जैसे dogs, cats, monkeys, wolves, फॉक्सेस, जैकल्स। तो जनरली ये सब जो एनिमल्स हैं, इन एनिमल्स से ही ये Rabies Spread होता है। ये एनिमल्स टू एनिमल्स Spread होता है and animals to human beings भी Spread होता है। अब ये जो एनिमल्स का सेक्शन है, यहाँ पे सबसे पहला क्वेश्चन आता है रोडेंट्स, रैट्स, क्योंकि आप देखो Rabies मैमल्स को ही अफेक्ट करता है एंड रैट्स, ये जो रोडेंट्स हैं ये भी तो स्मॉल मैमल्स ही हैं, तो क्या इनमें Rabies होता है या नहीं, क्या ये Rabies कैरी करते हैं या नहीं। तो जनरली आप देखो जो हाउस रोडेंट्स होते हैं, घर में जो पाए जाते हैं वो छोटे छोटे चूहे हैं या माउस हैं, या आप देखो कुछ स्क्विरल्स, गिलहरियाज हैं, इन लोगों में Rabies नहीं पाया जाता है। यूनिफॉर्मली आप किसी भी टेक्स्ट बुक स्टैंडर्ड देख लो या डब्ल्यू एच ओ guidelines या सी डी सी guidelines देख लो, हर जगह क्लियरली मेंशन्ड है ये जो स्मॉल रोडेंट्स हैं, ये जो हाउस रोडेंट्स हैं, इनमें आपको Rabies नहीं मिलता है एंड इनके बाइट के बाद आपको किसी तरह की, की Rabies इन्फेक्शन इंजेक्शन की ज़रूरत नहीं होती है। तो कौन से रैट्स में मिलता है? अब वो रैट जो आप देखोगे जो बड़े के कैटेगरी में आते हैं, लार्जर रैट्स, और वो रैट्स जो जनरली जंगल्स में पाए जाते हैं, जो वाइल्ड रैट्स होते हैं, जनरली वो इंटरैक्ट करते होते हैं दूसरे एनिमल्स के साथ। रिपीटेड इंटरैक्शन के वजह से वो Rabies वायरस कभी-कभी कैरी कर लेते हैं एंड जब वो ह्यूमन बींग्स को बाइट करेंगे तो वो यहाँ पे Spread हो सकता है rabies from rats to human beings. तो इसलिए कहा जाता है जब कभी रैट बाइट हो, पहली बात तो घबराए नहीं, डरने वाली कोई बात नहीं है, Rabies वैक्सीन की ज़रूरत नहीं होती है। लेकिन अब चूंकि Rabies एंडेमिक है तो वो एरिया जहां पे देखा गया है कि रैट से भी Rabies हो रहा है, तो आपके यहाँ जो भी फिजिशियन, जो इन्फेक्शियस डिजीज फिजिशियन बैठे हों, उनसे आप एक बार जाकर मुलाकात कर लें, उनसे कंसल्ट कर लें, वो आपको सही डायरेक्शन देंगे कि क्या आपके केस में एंटी Rabies की ज़रूरत है या नहीं है। तो ओवरऑल मैं आपको फिर से बता दूं कि जनरली रैट बाइट में Rabies वैक्सीन की ज़रूरत नहीं होती है। सिमिलरली एक और बच गया मैमल, दैट इज Bats. जी हाँ, चमगादड़। इससे रिलेटेड तो कई बार क्वेरीज, क्वेश्चंस आती रहती हैं, बार बार कमेंट बॉक्स में सेम आंसर देने को आ रहता है हमें। तो क्या है Indian bats? Generally Indian bats में Rabies वायरस नहीं होता है। इंडियन Bats क्या होते हैं? मेगा Bats कहलाते हैं ये, जिसको फ्लाइंग फॉक्सेस भी कहते हैं, जिसको फ्रूट Bats भी कहते हैं। आपने देखा है ना, कुछ महीने पहले केरला से निपाह वायरस आया था। तो ये जो निपाह वायरस है, जनरली ये फ्रूट Bats कैरी करते हैं निपाह वायरस को, जबकि ये फ्रूट Bats Rabies वायरस को कैरी नहीं करते हैं। तो Rabies वायरस कौन कैरी करता है? Rabies वायरस कैरी करता है माइक्रो Bats, वो छोटे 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 जो चमगादड़ होते हैं, जनरली वो इंडिया में मिलते नहीं हैं, वो मिलेंगे आपको यूएस के स्टेट्स में आपको मिलेंगे। एंड वहाँ भी खासकर जंगल्स में, केव्स में वो लोग हाईली कंसंट्रेटेड नंबर्स में रहते हैं। तो वो जो स्मॉल Bats हैं, वो स्मॉल Bats, माइक्रो Bats अगर आपको बाइट किया है तो वो आपको Rabies Spread कर सकता है। एंड आपको पता है ये जो बैट बाइट है, बैट बाइट को कैटेगरी थ्री में रखा गया है, ये कैटेगरी टू में नहीं आता है, इसलिए जब कभी बैट बाइट हो तो HRIG लगाना ज़रूरी है। अब रह गई इंडिया की बातें, तो भारतवर्ष में आप देखो पिछले कुछ सालों में, कुछ 2017 के आसपास भी एक एजेंसी ने जिन्होंने एक सर्वे किया था, वहाँ पे नागालैंड से कुछ केसेस निकल कर आया था जहाँ पे Bats के अंदर वायरस मिला है। इसलिए हमेशा ये कहते हैं कि अगर बैट बाइट हुआ है उस केस में एंटी Rabies वैक्सीन जाकर लगवा ले, ढिलाई करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि क्या पता, किसे पता जो बैट ने आपको बाइट किया है वो Rabies वायरस कैरी कर रहा हो। अब दूसरी चीज़ यहीं पे आती है बैट से रिलेटेड। कुछ लोगों का ये कहना है कि कभी-कभी एरोसोलाइज्ड ड्रॉप्स से भी Rabies ट्रांसमिट होता है। जी हाँ, बिल्कुल सही है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि वो बैट जो हमारे सर के साइड से निकल गया या जो हमारे कपड़ों से यूं टकरा कर निकल गया, या हम लोग बाइकिंग कर रहे हैं, बाइक चला रहे हैं और वो आते हुए साइड से निकल गया, टकराता हुआ निकल गया, वो आपको इस तरीके से Rabies नहीं Spread करेगा। ये जो एरोसोलाइज्ड ड्रॉपलेट्स हैं, हाईली कंसंट्रेटेड ये जो ड्रॉपलेट्स हैं, वो यही केव्स में मिलता है जहाँ पे नंबर्स ऑफ Bats भी बहुत हेवी होता है। वहाँ अगर कोई इंसान एंटर कर जाए एंड वो अगर इनहेल कर ले इन ड्रॉपलेट्स को तो हो सकता है Rabies. जनरली इंडिया में, भारतवर्ष में इस तरीके से Rabies देखने को नहीं मिलता है, इसलिए ना घबराएं अगर बैट आपके आगे पीछे इधर उधर से निकल भी जाए तो। Rabies डिजीज के Spread होने का दो तीन तरीका है। सबसे पहला, फर्स्ट एंड फोरमोस्ट, बाइट। मैं यहाँ पे एग्जाम्पल डॉग का ही लेकर चल रहा हूँ, तो डॉग से रिलेटेड ही सारी चीज़ों को मैं डिस्कस करूँगा, तो आप समझ लें कि दूसरे एनिमल्स भी इसमें ऐड हो चुके हैं। तो डॉग अगर बाइट करेगा, वो डॉग जो ऑलरेडी Rabies से गुजर रहा है, जो नॉर्मल डॉग्स हैं, अगर वो आपको बाइट भी करता है तो Rabies डिजीज़ नहीं होगा। तो पहली बात तो यही है कि अगर एनिमल रेबिड है ऑलरेडी एंड उसने बाइट किया है तभी ये Rabies डिजीज़ ट्रांसफ़र होगा। दूसरा, अगर ये लिक करेगा, अगर ये अपनी जीभ से चाटेगा, कहाँ पे? ब्रोकन स्किन पे, जहाँ पे स्किन के ऊपर कट्स है, उन्स है या माइनर या मेजर इंजुरीज है, वहाँ पे अगर ये डायरेक्टली लिक कर दे तो फिर ये Rabies वायरस ट्रांसमिट हो जाएगा। या ये जो म्यूकस मेम्ब्रेन है, जैसे आईज है, नोज़ है, माउथ है, अगर यहाँ पे भी डायरेक्ट अगर वो लिक करता है या ये कॉन्टामिनेट हो जाता है कुछ हेवी सलाइवा से, इमीडिएट बिल्कुल फ्रेश सलाइवा से जो कि Rabies वायरस कंटेन कर रहा है, तो ही ये Rabies ट्रांसफ़र होने का खतरा होता है।
अब यहाँ पे ये जो दो तीन तरीके थे Rabies को ट्रांसफ़र होने के, इसके अलावे अगर आप लैब्स में देखो तो वहाँ पे भी एरोसोलाइज्ड ड्रॉपलेट्स के रूप में Rabies ट्रांसफ़र हो जाता है। अब ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो लैब्स में Rabies वायरस है, इस Rabies वायरस को आर्टिफिशियली लाइफ दिया जाता है एंड इसे अलाइव रखा जाता है इस एनवायरनमेंट में। लेकिन कभी अगर एक्सपोजर हो जाए इन एरोसोलाइज्ड ड्रॉपलेट्स जो वहाँ पे काम कर रहे होते हैं लैब के टेक्नीशियंस या लैब में डॉक्टर्स या जो भी वहाँ के हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स हैं, उनको होने का खतरा बढ़ जाता है इन एरोसोलाइज्ड ड्रॉपलेट्स से, वो भी एक्सीडेंटल, नॉट नॉर्मली। एंड चौथा मैंने आपको पहले ही बताया Bats से, तो अगर बैट से भी एरोसोलाइज्ड ड्रॉपलेट्स के रूप में होगा, लेकिन वहीं जहाँ पे इन Bats का नंबर्स बहुत ज़्यादा है, जैसे यूएस के केव्स में, जंगल्स में, तो वहाँ पे आपको बिना बाइट के भी Rabies ट्रांसफ़र हो सकता है। तो ये Rabies ट्रांसफ़र होने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट जो मटेरियल है that is saliva, saliva containing rabies virus. अब यहाँ पे जो बातें उठती हैं कि ये सलाइवा सपोज डॉग्स का या कैट्स का जो भी है सलाइवा अगर फर्श पे गिरा हुआ है, या ये सलाइवा किसी फ्रूट्स पे या किसी वेजिटेबल्स पे गिरा हुआ है, किसी फ्रूट्स वेजिटेबल्स को कुत्ते ने आके चाट लिया, काट लिया एंड गलती से हम लोग वही खा लिए, या हमारे हाथ से टच हो गया उनका सलाइवा एंड इस हाथ को हमने अपने मुंह में रख लिया या आंखों में लगा लिया, तो क्या इस तरीके से Rabies फैलेगा या नहीं फैलेगा? तो पहली बात आप समझ लें इस जगह पे कि ये जो Rabies वायरस है, Rabies वायरस केवल सलाइवा के अंदर ही अलाइव रहता है। जैसे ही वो बॉडी के बाहर निकला, यहाँ पे Rabies वायरस इनएक्टिवेट हो जाएगा। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि Rabies वायरस कंप्लीटली किल्ड हो जाएगा, ठीक है, हो सकता है Rabies वायरस कुछ मिनट्स तक बाहर में अलाइव रहे, लेकिन इन्फेक्टिव पावर उनमें नहीं रहता है। ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि देखो Rabies वायरस को मल्टीप्लिकेशन के लिए, ग्रोथ के लिए नर्वस टिश्यू की ज़रूरत होती है। जहाँ पे डॉग ने काटा है, यहाँ से पहले वो नर्व के थ्रू ट्रैवल करता है एंड सेंट्रल नर्वस सिस्टम तक ये पहुँचता है, ब्रेन तक ये पहुँचता है एंड ब्रेन में जाने के बाद फिर ये वहाँ से डिसेंड करता है एंड ये जो सलाइवरी ग्लैंड्स है यहाँ पे ये पहुँचता है एंड वहाँ पहुँचने के बाद सलाइवा में एक्सक्रीट होता है एंड ये फ्रेशली पास्ड सलाइवा अगर चला जाए किसी आ, दूसरे इंसान में, जैसा मैंने आपको बताया ट्रांसमिशन के रूट्स में, तो ही ये ट्रांसफ़र होगा। लेकिन अब आप ये देखें कि जब ये सलाइवा डॉग के माउथ से बाहर निकल के फर्श पे गिरा है या किसी फल पे, फ्रूट्स पे, वेजिटेबल्स पे लग गया है, तो वहाँ पे चूंकि नर्वस टिश्यू नहीं होता है, इसलिए Rabies वायरस वहाँ पे मल्टीप्लाई, ग्रो कुछ नहीं कर सकता है, वहाँ पे वो इनएक्टिव हो जाता है।
तो ये है रीज़न बिहाइंड कि क्यों ये सलाइवा को आपने टच कर दिया, फिर आंखों में लगा लिया या मुंह में ले लिया या फल सब्जी को इस तरीके से आपने खा लिया तो आपको Rabies नहीं होगा। यही कारण है, इस तरीके से Rabies नहीं फैलता है। वरना आप खुद सोचें, गांव वगैरह में इतने सारे डॉग्स हैं, कैट्स हैं जो ऑलरेडी रैबिड हैं, जिनको Rabies डिजीज है, वो जहाँ तहाँ अपना सलाइवा गिराता रहेगा, रोड्स पे, घास पे, गार्डन में, पार्क में, एवरीवेयर। एंड वहाँ तो छोटे छोटे बच्चे होते हैं, नंगे पाँव खेलते रहते हैं, उनके पाँव में कितने कट्स उन्स होते हैं, हाथों में कितने कट्स उन्स होते हैं, ज़मीन पे लोटते पोटते रहते हैं। न जाने कितने बच्चों को अभी तक Rabies हो गया होता और कितने बच्चे अभी तक चले गए होते हैं। तो प्रैक्टिकली ये सोचने वाली बातें हैं, इसलिए इस तरीके से Rabies कभी नहीं फैलता है। Rabies फैलने का जो Spread करने का जो तरीका है वो मैंने जस्ट अभी आपको बताया। उस सेक्शन को एक बार जाकर देखें, आपको आइडिया लग जाएगा कि किस तरीके से Rabies वायरस Spread करता है। एनिमल बाइट्स को जनरली तीन कैटेगरी में बांटा गया है, कैटेगरी वन, टू एंड थ्री। कैटेगरी वन में होता है जस्ट सिंपल टचिंग, आप अगर एनिमल को टच कर रहे हो या उनको आप फीड करा रहे हो। कैटेगरी टू, कैटेगरी टू में होता है माइनर स्क्रैचेस विदाउट ब्लीडिंग। कई बार देखो आप क्वेश्चंस कमेंट्स में यही देखने को मिलता है कि हमें डॉग ने बाइट किया था लेकिन ब्लड नहीं आया, मैं क्यों जाऊं ARV लगवाने के लिए। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि without bleeding comes under category two bite, तो यहाँ पे एंटी Rabies वैक्सीन की ज़रूरत होती है। तो इस बात को समझें, माइनर से माइनर स्क्रैच भी अगर है तो ARV की ज़रूरत है। वहीं कैटेगरी थ्री, कैटेगरी थ्री में होता है ट्रांसडर्मल बाइट्स, मतलब कि कुछ पेनेट्रेटिंग बाइट्स, मल्टीपल बाइट्स जहां पे ब्लड भी आपको नज़र आ रहा है, या म्यूकस मेम्ब्रेन का कॉन्टामिनेशन जो मैंने पहले आपको बताया, या तो आइज़ का या तो नोज़ का या माउथ का कॉन्टामिनेशन हो जाए, ये कैटेगरी थ्री में आता है। इसके साथ साथ बैट बाइट भी कैटेगरी थ्री में आता है। तभी मैंने बोला आपको अगर बैट बाइट है तो कभी भी रिस्क ना लें, आप चाहे इंडिया में रह रहे हो या कहीं भी रह रहे हो, बैट बाइट में रिस्क नहीं लेते, HRIG लगवाएं एंड साथ में एंटी Rabies वैक्सीन का पूरा कोर्स करें। Observation Period केवल डॉग्स एंड कैट्स के केसेस में ही लागू होता है। जी हाँ, केवल आपको ऑब्जर्व करना है डॉग्स एंड कैट्स को। मंगी बाइट का केस है या बैट बाइट है या कोई भी जैकल्स, वुल्फ, फॉक्सेस, कोई सा भी बाइट है, वहाँ पे आपको ऑब्जर्व करने की ज़रूरत नहीं होती है एनिमल्स को, क्योंकि वो एनिमल्स ज़रूरी नहीं है कि टेन डेज़ में ही मारा जाए। ये different different types of animals हैं, जो कैनाइंस हैं वो कई महीनों कई सालों तक भी जिंदा रहते हैं एंड वो कैरी करते हैं Rabies वायरस अपने अंदर एंड ट्रांसमिट करते हैं दूसरों को।
जबकि डॉग्स एंड कैट्स में एक टेंडेंसी होती है, अगर उन्होंने Rabies वायरस अक्वायर किया है तो टेन डेज़ में उन्हें जाना ही जाना है, वो टेन डेज़ के ऊपर नहीं रह सकते। ऐसा कोई केस आज तक नहीं मिला है जहाँ पे रैबिड डॉग या कैट दस दिन से ऊपर जिंदा रह ले। जनरली आप देखो इनका जो लाइफ टाइम होता है Rabies वायरस एंटर करने के बाद मुश्किल से five to seven maximum eight days तक ही ये रह पाते हैं। लेकिन डब्ल्यू एच ओ ने फॉर्मुलेट किया है, बोला है कि टेन डेज़ तक वेट करो। उन्होंने दो दिन और एक्स्ट्रा ग्रेस पीरियड दिया है कि चलो दो दिन और एक्स्ट्रा आप इसको ऑब्जर्व करके देखो। तो इसलिए केवल डॉग्स एंड कैट्स में ऑब्जर्व करें, अदर देन that observation करने की ज़रूरत नहीं है। हालांकि मैं अभी वैक्सीनेशन पे आ रहा हूँ कि क्या Observation Period में वैक्सीनेशन लेना है या नहीं लेना है, एंड आफ्टर Observation Period जब हो जाए, अगर डॉग अलाइव है आफ्टर टेन डेज तो क्या वैक्सीन लेंगे या नहीं लेंगे। आता हूँ अभी जस्ट अपने next to next coming chapters में। भारतवर्ष में अगर आप देखो तो ये दो तरह का वैक्सीन यहाँ पे अवेलेबल है। One is P C C V and second is P V R V. The first one is purified chick embryo cell vaccine and the second one is purified vero cell rabies vaccine. ये दोनों के दोनों vaccine generally freeze dried form में आपको इजीली अवेलेबल होते हैं मार्केट्स में, एंड Cold Chain को मेंटेन करना बहुत ज़रूरी होता है। Cold chain two degree to eight degree centigrade के बीच में ही इनको रखना चाहिए। जब आप स्टोर करते हो या जब आप इसको ट्रांसपोर्ट करते हो तो दो डिग्री से आठ डिग्री का टेम्परेचर मेंटेन होना बहुत ज़रूरी होता है। यहाँ पे एक बात बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आपने फ्रिज से निकाल दिया है इन वैक्सीन्स को और आपने रिकंस्टिट्यूट कर दिया, मतलब डाइल्यूएंट आपने डाल दिया है इस फ्रीज ड्राइड वैक्सीन के अंदर, पाउडर के अंदर आपने इसको मिक्स करके रख लिया है, तो कितने देर के बाद इसको यूज़ करना है? तो इसे मैक्सिमम छः घंटे के अंदर अंदर आपको यूज़ कर लेना चाहिए। ऐसा ना हो कि छः घंटे के ऊपर हो जाए एंड आपने उस वैक्सीन को यूं ही छोड़ दिया है टेबल पे, वो वेस्ट हो जाएगा। तो कई बार ये क्वेश्चन आता है कि केमिस्ट ने फ्रिज से वायल को निकाला, वायल को निकालने के बाद दो तीन चार मिनट ये अपने डेस्क पे रखा, दो तीन चार पाँच मिनट सनलाइट से एक्सपोज भी हुआ, एक्सपोज होने के बाद मैं फिर उस वैक्सीन को लिया, लेने के बाद मैं क्लिनिक्स में गया, वहाँ जो भी सिस्टर्स थी या जो डॉक्टर थे उनको मैंने दिया वैक्सीन कि अब मुझे आप वैक्सीन लगाओ। तो ये टाइम पीरियड बढ़ बढ़ के हो गया ट्वेंटी मिनट्स। तो क्या बीस मिनट बीत जाने के बाद ये वैक्सीन इफेक्टिव होगा या नहीं? तो मैं यही आपको यहाँ समझाना चाह रहा हूँ कि ट्वेंटी मिनट्स नहीं, छः घंटे भी अगर ये वैक्सीन बाहर रहता है, इवन रिकंस्टिट्यूट हो जाने के भी छः घंटे तक आप इसको यूज़ कर सकते हो। इसलिए इन छोटी-छोटी चीज़ों को लेके घबराएं नहीं। एंड कई बार मैंने बोला है कि अपने हेल्थ केयर प्रोफेशनल पे थोड़ा सा फेथ रखें, थोड़ा सा ट्रस्ट करें, वो कभी भी आपको हार्म नहीं करेंगे।
HRIG, that is human rabies immunoglobulin, should be given once at the very beginning of the anti-rabies vaccination on the very first day in previously unimmunized person in the dose of 20 international unit per kg maximally at the site of bite in category 3 bites and should not be given beyond 7 days of starting anti-rabies vaccine. तो समझे जरा, यहाँ पे मैंने जस्ट एक सेंटेंस में इस HRIG से रिलेटेड सारी बातों को आपको बता दिया। अब मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ हर एक टर्म को। सबसे पहले मैंने आपको बोला it should be given once. जी हाँ, HRIG कभी रिपीट नहीं करते हैं, just like anti rabies vaccine जिसको आपको आ, कुछ इंटरवल्स पे रिपीट करना होता है, टेटनस वैक्सीन जिसे आपको कुछ इंटरवल पे रिपीट करना होता है, ठीक इस तरीके से चिकन पॉक्स का वैक्सीन या मिजल्स का वैक्सीन जो आप रिपीट करते हो। यहाँ पे HRIG की बात कर रहा हूँ, that is a type of immunoglobulin. Immunoglobulin provides you immediate antibodies, immediate response आपको यहाँ पे मिलता है। एंड यहाँ पे जो पहले से एंटीबॉडीज फॉर्म्ड हैं वो आपके बॉडी में डाला जाता है। यहाँ पे ऐसा नहीं है कि ये एक्टिवली अंदर जाकर एंड एक रिस्पॉन्स आपको देगा एंड एंटीबॉडीज आपको प्रोड्यूस करवाएगा। जी नहीं, यहाँ पे हमने एंटीबॉडीज ही आपके बॉडी में डाल दिया है। तो इसलिए इस एंटीबॉडीज को रिपीट नहीं करते हैं बार बार, एक रेगुलर इंटरवल पे एक बार दिया जाता है। दूसरा पॉइंट हमने बोला कि इसको फर्स्ट डे, जिस दिन आप एंटी Rabies वैक्सीनेशन स्टार्ट कर रहे हो, सेम डे आपको दे देना चाहिए। किन में? कैटेगरी 3 वाले बाइट्स में। जी हाँ, अगर कैटेगरी 2 का बाइट है तो HRIG की जरूरत नहीं पड़ती है। तीसरा पॉइंट हमने बोला कि प्रीवियसली जो इम्यूनाइज्ड नहीं है उन्हीं में HRIG देना है। सपोज प्रीवियसली आपने पहले ही एंटी Rabies वैक्सीन लगवा लिया है, दैट इज ARV, तो उस ARV के वजह से आपके बॉडी में कुछ एक्टिव एंटीबॉडीज हैं, बॉडी में सर्कुलेट कर रहे हैं कुछ एक्टिव एंटीबॉडीज। अब होगा क्या, आपने यहाँ पे इनको पैसिवली यहाँ पे antibodies in the form of immunoglobulin दे दिया। ये क्या करेगा, तो ये जो पहले से जो एंटीबॉडीज बना हुआ है ये इसको हैम्पर कर देगा। तो इसलिए अगर पहले से इम्यूनाइज्ड है कोई पर्सन, एंटी Rabies वैक्सीनेशन ले रखा है, तो उनको HRIG नहीं देते हैं। फोर्थ पॉइंट हमने बोला डोज। डोज होता है 20 इंटरनेशनल यूनिट पर केजी। सपोज आपका बॉडी वेट है 50 केजीज, तो ऑफकोर्स हंड्रेड, वन थाउजेंड इंटरनेशनल यूनिट आपको लगाना होगा। फिर मैंने बोला अपने नेक्स्ट पॉइंट में maximally at the site of bite. Suppose dog bite हुआ है यहाँ पे, तो जहाँ पे ये बाइट हुआ है मैक्सिमली यहीं पे इन्फिल्ट्रेट आपको करना होता है HRIG को। हाँ, कभी-कभी क्या होता है कि ये उंड बहुत छोटा सा रह जाता है एंड यूनिट ज़्यादा है, आपका बॉडी वेट ज़्यादा है, तो उस कंडीशन में मैक्सिमम अमाउंट यहाँ पे इन्फिल्ट्रेट कर देना होता है, लेकिन जो, जो बच गया आपका अमाउंट, उस अमाउंट को आप इंट्रामस्कुलरली लगा सकते हो अपने दूसरे साइड पे।
अगला जो पॉइंट था हमारा, मैंने ये कहा है कि इसे कैटेगरी थ्री बाइट्स में ही लगाना होता है। जैसा कि मैंने पहले भी आपको बता रखा है, कैटेगरी टू में केवल एंटी Rabies वैक्सीन की रिक्वायरमेंट है, कैटेगरी थ्री में HRIG भी आपको ऐड करना होता है। एंड लास्ट पॉइंट था, सेवन डेज के बाद इसको नहीं लगाना होता है। यहाँ पे फिर से मैं आपको क्लियर कर दूं, क्योंकि आपने anti rabies vaccine first day लगवा लिया है, से लेके सेवन डेज तक ही आपके पास टाइम है HRIG लगवाने का। एक बार अगर ये सात दिन बीत गया तो चाह के भी आप HRIG नहीं लगवा पाओगे। क्यों? यहाँ पे फिर से वही रीज़न मैं आपको दे रहा हूँ, चूंकि ये जो फर्स्ट डे आपने ARV लगवाया है, ये जो एंटीबॉडीज़ प्रोड्यूस कर रहा है आपके बॉडी में, ये एंटीबॉडीज़ के प्रोडक्शन को हैम्पर कर देगा ये HRIG जो आपने सात दिन के बाद लगवाया है। एंड साथ ही साथ एक बात और क्लियर कर दूं यहाँ पे, ये HRIG कभी भी दो डोज ऑफ ARV लगने के बाद आप नहीं लगवा सकते हो। ARV पहला डोज डे जीरो पे आपने लगवाया, दूसरा डोज डे थ्री पे आपने लगवाया है, और अब आप चाह रहे हो कि डे फोर पे HRIG जाकर लगवा लें। आप तो ये बोलोगे कि आपने कहा था कि सेवन डेज के बियॉन्ड मत लगवाओ HRIG, मैं तो चौथे दिन लगवा रहा हूँ HRIG, मुझे क्या प्रॉब्लम लगवाने से। तो ये बात भी आप समझ लें कि अगर ARV का दो डोज लग चुका है तो भी आप HRIG नहीं लगवाएंगे। हमेशा ARV के साथ लगवाएं या फर्स्ट डोज ARV के सात दिन के अंदर लगवाएं अगर ARV का दूसरा डोज नहीं लगा है तो। इस बात को क्लियर हो जाना चाहिए। आज डोजेज ऑफ ARV थोड़ा कंफ्यूजिंग ज़रूर है, लेकिन मैं आपको यहाँ पे बिल्कुल सिंपल वे में समझाता हूँ कितना लेना होता है। आप देखो, जैसा कि मैंने पहले ही बताया, दो तरह का ब्रांड यूजुअली अवेलेबल है मार्केट में, इंडियन मार्केट में। पहला is PCECV and second is PVRV। तो अगर आप इंट्रामस्कुलर रूट को चूज़ कर रहे हो तो वायल में जितना भी प्रोवाइडेड है कंटेंट, पूरा कंटेंट आपको लगाना है। आपको वहाँ पे पॉइंट फाइव एम एल या वन एम एल ऐसे देखने की ज़रूरत नहीं। हालांकि मैं आपको बता दूं, जो PCECV आता है वो जनरली वन एम एल के वैक्सीन वायल में आता है एंड जो PVRV आता है वो ज़ीरो पॉइंट फाइव एम एल में आता है। तो एम एल चाहे इसमें जितना भी हो, इंट्रामस्कुलर में आंख बंद करके पूरा वायल खाली कर दें। बिल्कुल सिंपल हो गया, आपको याद रखने की कोई ज़रूरत नहीं है इसमें। सिमिलरली अगर आप इंट्राडर्मल रूट को प्रीफर कर रहे हो तो उस केस में भी अब चाहे आपने 0.5 ml वाला वायल खोला है या 1 ml वाला वायल खोला है, आपको उसमें से 0.1 ml ही लेना है एंड अपने दोनों शोल्डर पे लगवाना है। तो 0.1 ml यहाँ पे एंड 0.1 ml यहाँ पे, तो एक बार में 0.2 ml एक सिटिंग में आपको हो जाना चाहिए। तो ये था डोजेस से रिलेटेड, यहाँ पे किसी भी तरीके की कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। और जब हम लोग डोजेस की बात करते हैं तो यहाँ पे brand interchange and route interchange की भी बात करते हैं। तो जनरली जिस ब्रांड को आपने लगवाया है फर्स्ट टाइम, इसी ब्रांड को अपने लेटर वैक्सीनेशन डेज में रिपीट करें, चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। हालांकि सपोज़ अगर मार्केट में अवेलेबल नहीं है या किसी कारणों से आपको वो ब्रांड नहीं मिल पाया, उस कंडीशन में आप चेंज कर सकते हो।
प्यूरिफाइड चिक एम्ब्रियो सेल से आप चेंज कर सकते हो वेरो सेल में। तो जहाँ पे नहीं मिल पा रहा है, जहाँ मजबूरी है, वहीं जहाँ तक हो पाए अपने सेम ब्रांड के साथ ही चिपके रहें। इसी तरीके से अगर रूट्स की बात करें तो रूट में भी आपको बहुत एहतियात बरतने की ज़रूरत है। कई लोगों का कमेंट आता है, क्वेश्चन आता है कि हमने पहला तो इंट्रामस्कुलरली लगवा लिया था, लेकिन दूसरा डोज हमने इंट्राडर्मली लगाया है, अब तीसरा क्या लगवाऊँ, चौथा क्या लगवाऊँ। तो यहाँ सबसे पहले क्लियरली मैं आपको ये बता दूँ, जिस रूट को आपने फर्स्ट टाइम लगवाया है प्रिफरेबली उसी रूट को फॉलो करें अपने नेक्स्ट सारे डोजेज में। हाँ, जहाँ पे यहाँ भी नहीं मिल पा रहा है या स्कारसिटी है, आप वन एम एल इंट्रामस्कुलर पहले लगवा चुके हो, अब आपके पास वन एम एल का वायल नहीं है या बहुत शॉर्टेज है, वहाँ पे आप zero point one M L लेकर एक शोल्डर पे and zero point one M L लेकर दूसरे शोल्डर पे इंट्राडर्मल लगा सकते हैं मजबूरी में, लेकिन ये इतना इफेक्टिव भी होने नहीं जा रहा है, इस बात को आप ध्यान रखें। इसलिए कोशिश करें अपने ब्रांड्स को एंड अपने रूट को चेंज ना करें। एंटी Rabies वैक्सीन की अगर साइट की बात करें तो बहुत ध्यान से गौर से सुनिए इस बात को। अगर आप इंट्रामस्कुलरली लगवाने जा रहे हैं वैक्सीन को तो डेल्टॉइड रीजन में लगवाएं। अगर छोटे बच्चे हैं उनको अगर आप लगवाने जा रहे हो तो आप थाइज में एंटेरोलैटरल साइड में आप लगवा सकते हो। कभी भी भूल कर भी बैक में ना लगवाएं, ग्लूटियल रीजन में जिसको बोलते हैं, बटक्स में जिसको बोलते हैं, भूल कर भी ना लगवाएं, वो आपके लिए वेस्ट होने जा रहा है। अगर गलती से आपने अपने ग्लूटियल रीजन में पीछे लगवा भी लिया है तो उस केस में आपको फिर से फ्रेश इंजेक्शन लेने की ज़रूरत है। मैं फिर से रिपीट कर दूं इस बात को, इंट्रामस्कुलर लगवाने जा रहे हैं तो डेल्टॉइड को प्रिफरेबली लगवाएं, या नहीं तो एंटेरोलैटरल पार्ट ऑफ थाई में लगवाएं अगर छोटे बच्चे हैं तो। इसी तरीके से अगर इंट्राडर्मल अगर आप लगवाने जा रहे हो तो जो प्रिफरेबल साइट है इंट्राडर्मल का वो है ओवर शोल्डर या ओवर सुप्रा स्कैपुलर रीजन या फिर थाइस पे। तो इंट्राडर्मल जब भी लगवाएं तो एक बार में एक सिटिंग में दो साइड्स पे लगवाना ज़रूरी है। ऐसा ना हो कि आपने लगवाना है 0.1 ml and 0.1 ml and आपने लगवा लिया 0.2 ml एक ही साइड पे, ऐसा नहीं होगा। जब लगेगा तो 0.1 ml लगेगा, या तो दोनों डेल्टॉइड पे, तो सुप्रास्कैपुलर रीजन पे, या तो फिर थाइस के रीजन पे। साथ ही साथ इसमें HRIG को भी डिस्कस कर लें। हमेशा ARV and HRIG का साइट, एनाटॉमिकल साइट डिफरेंट होना चाहिए। ऐसा ना हो कि आपने यहाँ पे लगवाया है ARV और यहीं पे आपने HRIG भी लगवा लिया। जी नहीं, अगर आपने ARV यहाँ लगवाया है तो HRIG अपने दूसरे वाले शोल्डर पे लगवाएं। कभी भी सेम एनाटॉमिकल साइट पे जहाँ पे लिम्फेटिक ड्रेनेज सिमिलर होता है वहाँ पे कभी भी anti rabies vaccine and HRIG साथ साथ ना लगवाएं।
Post exposure prophylaxis schedule सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, पोस्ट एक्सपोजर प्रोफाइलैक्सिस PEP। इस शेड्यूल को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक बात ये बता दूं, कई बार हमें कमेंट्स में एंड इसमें देखने को मिला है कि WHO तो ये बोलती है एंड WHO तो ऐसा बोलती है, WHO तो वैसा बोलती है, लेकिन आपका व्यू थोड़ा सा डिफरेंट है। तो मैं आपको सबसे पहले ये बता दूं कि आपको क्या फॉलो करना है। WHO है एक गाइडिंग बॉडी, ये फॉर्मुलेट करती है चीज़ों को, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि WHO ने जो फॉर्मुलेट किया है एज it is हर एक कंट्री इसी चीज़ को फॉलो करे। फॉर एग्जाम्पल, WHO ने फॉर्मुलेट किया है intramuscular schedule and intradermal schedule. तो क्या western countries United States follow करती है? क्या कनाडा फॉलो करती है? क्या ऑस्ट्रेलिया फॉलो करती है? नहीं। हर कंट्री का अपना अपना एक प्रोटोकॉल होता है। ऑफ कोर्स WHO जो गाइडिंग बॉडी है इसी के तर्ज पे ही फॉर्मुलेट किया जाता है, अपना प्रोटोकॉल बनाया जाता है। क्यों? क्योंकि ये जो ज्योग्राफी है, जो वेस्टर्न कंट्रीज़ का ज्योग्राफी है, जो वेस्टर्न कंट्रीज़ का जेनेटिक्स है, वो बहुत डिफरेंट है फ्रॉम एशियन कंट्रीज़। तो हमारे यहाँ का जो ज्योग्राफी है, जो जेनेटिक मेकअप है, जो जेनेटिक कंस्टिट्यूशन है, वो डिफरेंट है फ्रॉम देम। इसलिए कई बार क्या होता है, कुछ मेडिसिन्स, कुछ ड्रग्स, कुछ वैक्सीन्स वहाँ पे ज़्यादा इफेक्टिव होते हैं, कुछ वैक्सीन्स, कुछ मेडिसिन्स, कुछ ड्रग्स यहाँ पे ज़्यादा इफेक्टिव होते हैं। तो इसी तरीके से जब Rabies के थ्योरी को फॉर्मुलेट किया गया, जब शेड्यूल दिया गया WHO द्वारा, तो फिर इस पे भी कई रिसर्च किया गया एंड देखने को मिला हर कंट्री में डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स का बिहेवियर देखने को मिला। फॉर एग्जाम्पल, मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पे बता रहा हूँ, अगर आप यूएस guidelines को पढ़ो तो यूएस guidelines में they are following only intramuscular schedule, intradermal जैसी कोई चीज़ नहीं है वहाँ पे, राइट। एंड इंट्रामस्कुलर शेड्यूल भी अगर आप पढ़ो तो वहाँ पे केवल चार ही डोज लेने को बोलते हैं, वो भी zero, three, seven and fourteen. There is no twenty eight, there is no concept of ninety. तो WHO तो बोलती है कि zero, three, seven, fourteen, twenty eight पे लो। क्या यूएस मानी? नहीं मानी ना। क्यों? क्योंकि उनका अपना एक guidelines है, वो अपने कंट्री के हिसाब से उन्होंने अपना एक guidelines तैयार कर रखा है एंड ऑफ कोर्स वहाँ के लोगों को उसी गाइडलाइन को फॉलो करना है, WHO चाहे जो भी बोले। सिमिलरली जब हम लोग यहाँ की बात करते हैं भारतवर्ष की, तो हमें यहाँ के प्रोटोकॉल को फॉलो करना है, ना कि WHO के प्रोटोकॉल को। तो यहाँ का प्रोटोकॉल क्या है? यहाँ का प्रोटोकॉल है NRCP, national rabies control programme. And आपको पता है NRCP के तहत 2030 में Rabies को बिल्कुल आउट करने का प्लान है, कंप्लीटली आउट कर देंगे 2030 तक, ऐसा प्लान है एनआरसीपी में। तो हमें फॉलो करना है एनआरसीपी एंड जो भी मैं शेड्यूल बताता हूँ या जो भी डोजेस बताता हूँ वो सब एनआरसीपी से लिया गया है, ना कि डब्ल्यू एच ओ से। डब्ल्यू एच ओ एक जस्ट गाइडिंग बॉडी है, ठीक है, उन्होंने जो फॉर्मुलेट किया है हमें उसको फॉलो करना है, बट फॉलो तो हमें वही करना है जो हमारी गवर्नमेंट हमें बोलेगी। ये बात बिल्कुल क्लियर हो गई आपको। मुझे लगता नहीं कि मुझे और कुछ बोलने की ज़रूरत है इस पे, एंड और आइंदा से कोई क्वेश्चंस इस तरीके से ना आ जाए। तो क्वेश्चंस पुट करने से पहले एक बार आप एनआरसीपी guidelines पढ़ लें, देख लें, आपको भी क्लियर हो जाएगा कि क्या है क्या नहीं है, कितना डिफर करता है क्या नहीं करता है। So coming to our schedule, PEP schedule जो एनआरसीपी कहती है वो कहती है इंट्रामस्कुलर अगर आप फॉलो कर रहे हो तो फाइव डोजेज आपको लेनी है, day zero, day three, day seven, day fourteen and day twenty eight. And अगर आप इंट्राडर्मल ले रहे हो तो फोर सेटिंग आपको होनी चाहिए एंड हर सेटिंग में दो डोज आपको लगनी चाहिए 0.1 ml की, दोनों शोल्डर पे या दोनों सुप्रास्कैपुलर या थाइस पे। ये फोर डेज क्या है? Day zero, day three, day seven followed by day twenty eight. यहाँ पे डे फोर्टीन का कॉन्सेप्ट नहीं होता है इंट्राडर्मल रूट में। तो ये था पोस्ट एक्सपोजर प्रोफाइलैक्सिस शेड्यूल। साथ ही साथ ये भी देख लें कि पीईपी स्टार्ट कब करना है पोस्ट एक्सपोजर प्रोफाइलैक्सिस को। जिस दिन Dog Bite किया है सेम डे सेम टाइम पे आपको इनिशिएट कर देना होता है पीईपी। कहने का मतलब कि PEP should be initiated as soon as possible. लेकिन कुछ केसेस में डिले देखा गया है, दो दिन का भी डिले होता है, सेवन डेज का भी डिले होता है, वन मंथ का डिले होता है, तीन तीन महीने तक का डिले होता है। तो भी लोग ये क्वेश्चन पूछते हैं कि तीन महीने पहले मेरे को Dog Bite किया था, वो डॉग तो मारा गया पाँच दिन में ही, मर गया पाँच दिन में, आज तीन महीने हो गए अभी तक तो मुझे कुछ नहीं हुआ है, क्या मैं ARV जाकर लूँ या ना लूँ? यहाँ पे आंसर होता है यस, आपको जाकर लेना है, क्योंकि Incubation Period जो Rabies का है it varies from one week to one year. एक साल तक आपको कभी भी Rabies मैनिफेस्ट कर सकता है अगर उस डॉग में Rabies था एंड उसने अगर Rabies वायरस आप में ट्रांसमिट किया है तो। तो अब यहाँ पे समझने वाली बात यह है कि क्यों ये ज़ीरो थ्री सेवन सबसे इंपॉर्टेंट होता है Rabies वैक्सीनेशन में।
Incubation period कब से कब है? Seven days to three sixty five days, one week to one year. सात दिन के बाद ही Rabies जनरली मैनिफेस्ट करता है। बहुत रेयरली डे टू या डे थ्री पे ये मैनिफेस्ट करेगा, जहां पे सीवियरली बाइट हुआ है, वो भी फेस पे या हेड वाले एरिया में अगर बाइट हुआ है बहुत सीवियर, तभी जाकर डे थ्री डे फोर पे मैनिफेस्ट करेगा Rabies. अदरवाइज हमेशा सेवन डेज के बाद मैनिफेस्ट करता है। इसलिए फर्स्ट थ्री डोज जीरो पे, थ्री पे एंड सेवन पे लगा लेना चाहिए, ताकि अगर Rabies आपको मैनिफेस्ट भी होने वाला हो सेवन डेज के बाद तो वो हॉल्ट कर जाए, वो रुक जाए, क्योंकि वायरस को नर्व से ट्रैवल करने में थोड़ा समय लगता है अपने ब्रेन तक जाने में। जब तक ये ट्रैवल कर रहा है तब तक आप इस प्रोसेस को हॉल्ट कर सकते हो, आपके पास एक चांस है हॉल्ट करने का। इसलिए ज़ीरो थ्री सेवन तो बहुत इंपॉर्टेंट है। राइट फ्रॉम बिगनिंग, जिस दिन आपको बाइट हुआ है उसी दिन से लेना शुरू कर दें, लेकिन आपने नहीं लिया है तो भी तब से लेना शुरू कर दें जिस दिन आपकी आंख खुल गई। आप तो सो गए थे बाइट के बाद, लेकिन आज आपकी नींद खुली है कि क्या लगवाऊं या ना लगवाऊं। कभी भी क्वेश्चन में ना रहें लगवाऊं या ना लगवाऊं, सीधे जाएं या लगवा लें। लगवा लेने से क्या होगा, जब आप फाइव डोजेस कंप्लीट कर लोगे इंट्रामस्कुलर के या फोर डोजेस कंप्लीट कर लोगे इंट्राडर्मल के, एंड तब तक आप में अगर Rabies का सिम्टम्स नहीं आया है तो मानकर चलें आगे फिर कभी नहीं आएगा, क्योंकि अब आपके अंदर प्रोटेक्टिव एंटीबॉडीज बन गया है। इसलिए एक सेंटेंस याद रखें, anti rabies vaccine taken on time as per schedule before the appearance of symptoms almost provide hundred percent protection. ये जो टर्म है before the appearance of symptoms, symptoms आने के पहले अगर जो आपने ARV कंप्लीट कर दिया, it means कि अब आप सेफ हो गए, हंड्रेड परसेंट आप सेफ हो गए हो। तो क्या पता आपको Rabies पाँच महीने के बाद जाके मैनिफेस्ट करने वाला होता, सपोज आपको पाँच महीने बाद Rabies होता, लेकिन आपने तीसरे महीने से ही Rabies के वैक्सीन शुरू कर दिया एंड चौथे महीने होते होते Rabies का वैक्सीन पूरा ले लिया। अब तो आपको पाँच महीने में Rabies नहीं हो सकता ना, क्योंकि आपके अंदर प्रोटेक्टिव एंटीबॉडीज पूरी तरीके से आ गई हैं। इसलिए initiation of anti rabies vaccine should be done as soon as possible. जिस दिन आँख खुल जाए बस उस दिन स्टार्ट कर दें। आपने पेप इनिशिएट तो कर दिया, that is post exposure prophylaxis, लेकिन दस दिन के बाद भी डॉग जिंदा है। अब आपके मन में ये क्वेश्चन आता है कि अब तो डॉग तो दस दिन के बाद जिंदा है, इसका मतलब है कि डॉग में तो Rabies था ही नहीं, क्योंकि डॉग में Rabies होता तो दस दिन के पहले ही वो मर जाता। अब चूंकि डॉग में Rabies नहीं था तो मुझे भी तो Rabies नहीं होगा, तो मैं क्यों जाऊं भाई आगे का वैक्सीन लगवाने के लिए।
तो यहाँ पे एक बात को समझ लें, चूँकि आपने ऑलरेडी तीन वैक्सीन लगवा लिया है, day zero, day three and day seven, and आपने डॉग को ऑब्जर्व करना भी शुरू कर दिया एंड डॉग दस दिन के बाद जिंदा भी रह गया, तो यहाँ पे ये तीन डोज लेके आप क्यों अपने आप को इनकम्प्लीटली एंटीबॉडीज़ अपने बॉडी में बनवा रहे हो? बेटर है ना कि आप कोर्स को कंप्लीट कर लो ताकि आपके अंदर जो एंटीबॉडीज़ बने, प्रोटेक्टिव एंटीबॉडीज़, वो आपको पाँच साल से इक्कीस साल तक प्रोटेक्ट करेगा। इस बात को समझ कर रखें। अगर आपने जस्ट तीन वैक्सीन लिया एंड छोड़ दिया तो ये एंटीबॉडीज़ आपको आगे कहीं प्रोटेक्ट करने नहीं जा रहा है। लेकिन वहीं अगर आपने कोर्स कंप्लीट कर लिया है तो आपको प्रोटेक्शन बहुत लंबे समय तक के लिए मिल जाता है। और यहाँ पे गाइडलाइंस में एक थोड़ा सा चेंज किया गया है कि अगर आपने ज़ीरो थ्री सेवन लिया एंड डॉग अभी भी जिंदा है टेन डेज़ के बाद, तो आप अपने पोस्ट एक्सपोजर प्रोफाइलैक्सिस को प्री एक्सपोजर में कन्वर्ट कर सकते हो। कैसे? अगर आपने इंट्राडर्मल लिया है फिर तो आपको डे फोर्टीन वैसे भी नहीं था, आप सीधे डे ट्वेंटी एट पे जाके वैक्सीन लोगे, तो ये आपका प्री एक्सपोजर हो गया। इसी तरीके से अगर इंट्रामस्क्यूलर आपने लिया था तो आपको डे फोर्टीन पे लेना था एंड डे ट्वेंटी एट पे लेना था। अब आप क्या करें, डे फोर्टीन आप स्किप कर लें, डे फोर्टीन की ज़रूरत नहीं, सीधा डे ट्वेंटी एट पे जाकर ले लें, तो भी ये आपको प्री एक्सपोजर हो जाएगा। तो Dog Bite किया, डॉग रैबिड था, फिर आपने पूरा शेड्यूल लिया, तो that is called post exposure. Dog bite हुआ, डॉग रैबिड नहीं था, डॉग टेन डेज के बाद भी जिंदा रह गया, तो आप क्या करो, आप पोस्ट एक्सपोजर को कन्वर्ट कर लो प्री एक्सपोजर में। ये प्री एक्सपोजर भी आपको प्रोटेक्ट करेगा काफ़ी लंबे समय तक। कई बार ये पोस्ट एक्सपोजर प्रोफाइलैक्सिस लेते हुए लोगों को डिले भी हो जाता है। सपोज zero three seven fourteen twenty eight पे लेना है एंड गलती से ज़ीरो थ्री तो ले लिया टाइम पे, लेकिन सेवन ना ले पाया, सेवन उन्होंने डे एट को लिया या डे नाइन को लिया। अब यहाँ पे क्वेश्चन उठता है कि क्या ये इफेक्टिव होगा या नहीं होगा। तो यहाँ पे मैं आपको एक बात बता दूँ, ज़ीरो थ्री सेवन सबसे इंपॉर्टेंट है, इनको तो टाइम पे लेना ही चाहिए। अगर फिर भी सेवन वाला टाइम पे ना ले पाए, एक दो दिन छूट भी जाए तो भी चलेगा, लेकिन ज़ीरो एंड थ्री ये गलती से भी मिस नहीं होना चाहिए, ये बिल्कुल टाइमली लगना चाहिए ज़ीरो एंड थ्री। बाद की जो डे फोर्टीन है एंड डे ट्वेंटी एट है उनमें तो दो तीन चार पाँच दिन का डिले आराम से चलता है, एक्सेप्टेबल है, वहाँ पे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। तो जहाँ तक डिले का सवाल है, few days of delay is acceptable for day fourteen and day twenty eight.
वन और two days delay is acceptable for day seven, but zero and three के बीच में डिले एक्सेप्टेबल बिल्कुल नहीं है। Pre Exposure Prophylaxis जनरली उन लोगों को लेना होता है जिनका आमतौर पे एनिमल से इंटरेक्शन बहुत होता है, या जो वेटनरी डॉक्टर्स होते हैं उनको तो ले ही लेना चाहिए। प्लस उन लोगों को भी लेना चाहिए जो पेट डॉग के शौकीन होते हैं, अपने घर में पालतू कुत्तों को रखते हैं, उनको भी Pre Exposure Prophylaxis ले लेना चाहिए। शेड्यूल होता है ज़ीरो सेवन फॉलोड बाय इधर ट्वेंटी वन और ट्वेंटी एट। कहने का मतलब तीन डोज आपको लेना है। ये तीन डोज फिर से इंट्रामस्कुलर भी हो सकता है, इंट्राडर्मल भी हो सकता है। इंट्रामस्कुलर होगा तो सिंगल सिंगल डोज आपको लगेगा हर सेटिंग में, इंट्राडर्मल होगा तो डबल डोज आपको लगेगा हर सेटिंग में। डोजेज मैंने जैसा पहले भी आपको बताया है, डोजेज आपकी सेम है, ब्रांड पे डिपेंड करता है। अगर आप इंट्रामस्कुलर ले रहे हो तो कोई भी ब्रांड आप ले लो, फुल वायल आपको लगवाना है। अगर आप प्यूरिफाइड चिकन एम्ब्रियो लेते हो तो वन एम एल लगवाना होता है, अगर आप प्यूरिफाइड वेरोसेल लेते हो तो ज़ीरो पॉइंट फाइव एम एल लगवाना होता है। वहीं इंट्राडर्मल की बात करें तो zero point one M L each site आपको लेना है। कुल मिलाकर ज़ीरो पॉइंट टू एम एल एक बार में खर्च हो जाना चाहिए। और डेज मैंने फिर से आपको एक बार कंफर्म कर दूं, ज़ीरो पे लगवाना है, सेवन पे लगवाना है, और जो तीसरा डोज होगा आप चाहो तो डे ट्वेंटी वन पे लगवा लो या डे ट्वेंटी एट पे लगवा लो। इसी में बूस्टर की बातें आती हैं कि हमने एक बार तो प्री एक्सपोजर लगवा लिया है, लेकिन बार बार मैं इंटरेक्ट कर रहा हूँ एनिमल से, अब क्या करूँ आगे। तो यहाँ पे बूस्टर डोज का कॉन्सेप्ट है एवरी टू टू थ्री ईयरली, दो से तीन साल में आपको सिंगल शॉट बूस्टर डोज ले लेना चाहिए, डिपेंडिंग ऑन न्यूट्रलाइजिंग एंटीबॉडीज जो आपके बॉडी में है। अगर न्यूट्रलाइजिंग एंटीबॉडीज कम होता जा रहा है तो आपको बूस्टर जल्दी लेने की ज़रूरत है। अगर neutralising antibodies more than point five international unit per M L बनी हुई है तो तीन साल पे जाके आप एक सिंगल शॉट बूस्टर डोज ले सकते हो। क्या है ये न्यूट्रलाइजिंग एंटीबॉडीज, अभी बात करते हैं थोड़ी देर में, एंड आर एफ एफ आई टी पे भी थोड़ा सा चर्चा कर लेंगे इसी वीडियो के एंड में आकर। सबसे भयानक एंड सबसे confusing topic re exposure prophylaxis. Question ऐसा आता है कि हमने तीन डोज, पूरा तीन डोज लिया था आज से ठीक छह महीने पहले, आज फिर से री एक्सपोजर हो गया, क्या करूं? हमने पांच डोज, पांच डोज इंट्रामस्कुलर फुल कोर्स किया था आज से सात साल पहले, आज री एक्सपोजर हो गया, अब क्या करूं? मैंने तो कल ही कंप्लीट किया है अपना एंटी Rabies वैक्सीनेशन, आज री एक्सपोजर हो गया, अब क्या करूं? ये सब क्वेश्चंस बिल्कुल माइंड ट्विस्टिंग क्वेश्चंस हैं एंड यहाँ पे आंसर देना थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है। यहाँ पे मैं आपको बिल्कुल सिंप्लीफाई कर दूंगा, कुछ नियम आपको बताता हूँ री एक्सपोजर प्रोफाइलैक्सिस से रिलेटेड। तीन बातों को बिल्कुल ध्यान में रखें। पहली बात, Pre Exposure Prophylaxis, जिन्होंने अपना Pre Exposure Prophylaxis करवा लिया है कंप्लीट। पोस्ट एक्सपोजर Prophylaxis, जिन्होंने अपना पोस्ट एक्सपोजर Prophylaxis कंप्लीट करा लिया है, इधर 5 डोजेज ऑफ इंट्रामस्कुलर या 4 डोजेज ऑफ इंट्राडर्मल। यहाँ पे मैं इनकम्प्लीट डोजेज की बात नहीं कर रहा हूँ। ये जो 3 डोज हमने लगवा लिया या 2 डोज हमने लगवा लिया, ये इनकम्प्लीट डोजेज है। ये 0 3 7 ऐसा बोलकर कि हमने 0 3 7 में 3 डोज पूरा पूरा लगवा लिया, ये इनकम्प्लीट है। कंप्लीट तभी होगा जब आप 5 डोज जाएंगे इंट्रामस्कुलर पे या फोर डा-, 4 डोज जाएंगे इंट्राडर्मल पे, तभी कंप्लीट कहलाएगा। और तीसरा कंडीशन, अगर आपके बॉडी में न्यूट्रलाइजिंग एंटीबॉडीज प्रेजेंट है more than 0.5 international unit पर एमएल के कंसंट्रेशन में, that also through RFFIT, तभी आपको एज री एक्सपोजर ओनली 2 डोज लगाने की जरूरत है on day 0 and day 3। Otherwise अगर आप इस 3 क्राइटेरिया में फिट नहीं हो तो आपको कुल 5 डोज इंट्रामस्कुलर का या कुल 4 डोज इंट्राडर्मल का पूरा कोर्स आपको करने की जरूरत है। इस बात को समझ लें एक बार फिर से। 3 बातें मैंने बोला, प्री एक्सपोजर, पोस्ट एक्सपोजर या RFFIT के थ्रू न्यूट्रलाइजिंग एंटीबॉडीज। अगर ये 3 में कोई एक भी आपका सेटिस्फैक्ट्री है तभी आपको 2 डोज लगेगा, अदरवाइज आपको कंप्लीट कोर्स करना होगा फॉर री एक्सपोजर। जैसा कि मैंने आपको पहले ही बोला कि RFFIT पे भी यहाँ पे 2 शब्द चर्चा कर लेंगे। तो RFFIT में क्या होता है, जनरली हम लोग न्यूट्रलाइजिंग एंटीबॉडीज जब आपका ये जो प्रोफाइलैक्सिस है कोर्स कंप्लीट हो जाए उसके फोर्टीन्थ डे में करवाते हैं RFFIT test, क्योंकि यहाँ पे एंटीबॉडीज आपका बिल्कुल पीक पे रहता है। तो अगर antibody level more than 0.5 international unit पर एमएल है, it means कि आप अब प्रोटेक्टेड कहलाओगे। हालांकि ये RFFIT test हर केस में नहीं करवाते हैं, वहीं करवाते हैं जहाँ पे रिस्क फैक्टर बहुत ज़्यादा होता है, क्योंकि ये जनरल टेस्ट में नहीं आता, ये रेगुलर टेस्टिंग में नहीं आता है। या वहाँ पे करवाते हैं जहाँ पे री एक्सपोजर का खतरा है एंड आपको अब याद भी नहीं है कि आपने प्री एक्सपोजर अच्छे से लगवाया था या पोस्ट एक्सपोजर Prophylaxis आपने पूरा कंप्लीट कोर्स किया था या नहीं किया था। वहाँ पे देखने के लिए कि क्या आपके बॉडी में नॉर्मल, अ, न्यूट्रलाइजिंग एंटीबॉडीज़ प्रेजेंट है या नहीं, वहाँ पे ये टेस्ट कराने की ज़रूरत होती है। तो मैं एक कंक्लूजन में आपको यही बोलना चाहता हूँ regarding RFFIT, regarding neutralising antibodies, कि आप बहुत ज़्यादा ना डरें, इस टेस्ट के पीछे बहुत ज़्यादा ना भागें, इसका बहुत ज़्यादा रोल आपके डे टू डे लाइफ में नहीं है। एंड फाइनली एक बात, क्या कि Rabies पे इतनी चर्चा हम लोग क्यों कर रहे हैं? Rabies पे इतनी चर्चा हम लोग इसलिए कर रहे हैं क्योंकि Rabies का कोई ट्रीटमेंट अवेलेबल नहीं है एंड एक बार अगर Rabies हो गया तो इस पूरी दुनिया में, पूरी धरती पे आपको कहीं भी जगह नहीं मिलेगी। मुलाकात सीधे वही होने जा रही है। एंड सबसे अच्छी बात इसके साथ ये भी है कि Rabies का वैक्सीन अवेलेबल है एंड ईजिली अवेलेबल है मार्केट में। एंड अगर आपने वैक्सीन को प्रॉपरली लगवा लिया है time to time as per schedule तो Rabies आपको होगा भी नहीं। तभी तो एनआरसीपी बोलती है कि बाई 2030 Rabies को यहाँ से उखाड़ फेंकेंगे। तो इस उखाड़ फेंकने में सबसे ज़रूरी आपकी मदद की है। अगर आप हेल्प करें, अगर आप अवेयरनेस को बढ़ाएं, अगर आप थोड़ा मेहनत करें तो साथ में बैठ के इस Rabies को रियली उखाड़ फेंका जा सकता है। तभी तो कहते हैं we unite we fight. Thank you.